Hello, good morning, welcome to first tank YouTube channel. इस चैनल पे मैं आपको पढ़ा रहा था Percentage, और Percentage में हमने कल पढ़ा था उसके बेसिक के बारे में। देखो उसी बेसिक पे आज अपन और क्वेश्चन करते हैं। तो देखो जो मैंने कल पढ़ाया था उसमें क्या पढ़ाया था कि अगर आपको कोई भी फ्रैक्शन है उसको Percentage में बदलना है तो आपको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 100 से। और आपको Percentage से फ्रैक्शन बनाना है तो आपको डिवाइड करना किससे पड़ेगा, 100 से। तो ये दो बातों का आपको ध्यान रखना है। अब देखो अपन आज क्वेश्चन करते हैं। तो अपना जो आज का पहला क्वेश्चन क्या है कि 8 का पॉइंट जीरो जीरो आठ परसेंट का पॉइंट जीरो आठ परसेंट की पावर एक बटा नौ का मान कितना है। ये क्वेश्चन अभी आया था सीपीओ के अंदर, ये क्वेश्चन सीपीओ में आया था अभी। तो देखो आपके पास में कैसे करोगे, पहले पूछा है 8 का कितना है अपने पास में पॉइंट जीरो जीरो आठ परसेंट, और परसेंट हटाओगे नीचे कितना जाएगा अपने पास में 100, ये आएगा। और इसका कितना करना है अपने को पॉइंट जीरो आठ और परसेंट का साइन हटाओगे नीचे कितना जाएगा 100, और उसकी जो पावर है वो कितनी है एक बटा नौ, ये पावर है। तो देखो आपके पास में अगर ये पॉइंट हटाओगे तो आपके पास में 1 2 3 0 इसके आ जाएंगे, और ये पॉइंट क्या हो जाएगा अपने पास में हट जाएगा। ये पॉइंट हटाओगे तो 2 0 इसका आ जाएंगे और ये पॉइंट भी यहां से हट जाएगा। तो देखो आपने क्या देखा, ऊपर तो कितना बच गया 8 8 और 8, और नीचे देखो कितना हो गया 1 2 3 4 5 6 7 8, कितना हो गया 9, यानी कि 10 की पावर कितनी होगी 9, और इसकी पावर कितनी आ जाएगी एक बटा नौ। 8 की क्यूब कितना होता है अपने पास में 512 बटा 10 की पावर 9 की पावर कितनी है एक बटा नौ, और इसको सोल्व करोगे तो ये कितना बचेगा 2, और ये कितना बचेगा अपने पास में 10। तो आपने सोल्व किया तो कितना आया पॉइंट दो अपना आंसर आ जाए। तो ये आसान सा एक क्वेश्चन था जिसका आंसर कितना है पॉइंट दो। तो आपने क्या किया, परसेंट हटाया 100 आया, परसेंट हटाया नीचे 100 लगाया, पॉइंट हटाया 3 जीरो यहाँ आगे 2 जीरो यहाँ आगे, तो अपने पास में 10 की पावर कितनी होगी 9, ऊपर मल्टीप्लाई किया कितना 512, और 512 क्या होता है 2 की पावर 9 होता है। 512 कितना होता है अपने पास में 2 की पावर 9 होता है ये। तो ये कितना जाएगा आपके पास में 2 और नीचे 10, भाग दोगे तो कितना आएगा पॉइंट दो, ये अपना क्या जाएगा आंसर आ जाएगा। देखो और क्वेश्चन करते हैं अपन इसी में आगे।
देखो इस क्वेश्चन में अपने को क्या दिया है, यदि किसी निश्चित संख्या के एक बटा आठ के पिचहत्तर परसेंट के छियासठ से दो बटा तीन परसेंट का मान 179 है तो उसी संख्या के तीन चौथाई का तैंतीस से एक बटा तीन परसेंट कितना होगा। आप ट्राई करो क्वेश्चन को, देखो बिल्कुल आसान आसान से क्वेश्चन होते हैं बेसिक के। तो देखो आपके पास में ये भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, आपको क्या दिया है, किसी निश्चित संख्या के, कोई निश्चित संख्या है तो आपने मान ली वो संख्या कितनी थी x, कितना के एक बट्टा आठ का कितना है एक बट्टा आठ के पिचहत्तर परसेंट। और कल मैंने आपको समझाया था 25 परसेंट होता है एक बटा चार, पच्चीस परसेंट एक बटा चार, तो पिचहत्तर कितना तीन बटा चार, तो ये आ जाएगा अपने पास में तीन बटा चार के छियासठ सही दो बटा तीन परसेंट। और देखो कल मैंने आपको बताया था कि छियासठ सही दो बटा तीन परसेंट होता है वो कितना होता है दो बटा तीन। जैसे आपके पास में नौ से एक बटा ग्यारह कितना एक बटा ग्यारह, ग्यारह से एक बटा नौ कितना एक बटा नौ, और ऐसे ही छियासठ से दो बटा तीन परसेंट कितना होता है दो बटा तीन। या फिर आप कह सकते हो कि देखो आपके पास में तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट आपने याद किया था कितना होता है एक बटा तीन, और इसका मैं दो गुना कर दूं तो ये कितना आ जाएगा छियासठ सही दो बटा तीन परसेंट, तो कितना आ जाएगा दो बटा तीन आ जाएगा। तो आप क्या कह सकते हो कि जो छियासठ सही दो बटा तीन परसेंट है वो कितना होता है अपने पास में दो बटा तीन, और इनका जो मान है वो कितना है 179। तो आपने क्या किया, कोई एक निश्चित संख्या x ली, उसका कितना एक बटा आठ का कितना तीन बटा चार का कितना दो बटा तीन बराबर कितना है 179। तो देखो आपके पास में आगे पूछा गया गया है कि उसी संख्या के तीन चौथाई का तैंतीस से एक बटा तीन कितना होगा। तो देखो आपको निकालना क्या है, वो संख्या x है उसका तीन चौथाई का कितना तैंतीस से एक बटा तीन परसेंट कितना एक बटा तीन, ये अपने को निकालना है। तो देखो कैसे निकालोगे, अब देखो आपके पास में तीन बटा चार यहां भी है, ये निकालना है, और एक बटा तीन, तो यहां से तीन रख लो तो आपके पास में देखो कितना बचेगा x multiply three by four into one by three, ये मैंने यहां से तीन ले लिया तो क्या बच गया आपके पास में, एक तो ये बच गया एक बटा आठ, और ये अपने पास में कितना तीन आपने ले लिया कितना बच गया दो बराबर वन सेवेंटी नाइन। अब ये आपके पास में चार बार, तो x into three by four into one by three बराबर वन सेवेंटी नाइन इंटू कितना जाएगा फोर, और इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास में अड़सठ इकहत्तर सात सौ सोलह अपना क्या जाएगा, आंसर आ जाएगा। ये अपना आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा है, एक अपना आंसर है। अब देखो कई क्या गलती करते हैं कि पहले इसका x की वैल्यू निकालेंगे, क्या करेंगे, पहले x की वैल्यू निकालेंगे और फिर उसका तीन बटे चार का एक तिहाई निकालेंगे। तो इतना करने की आपको जरूरत नहीं है। आपको देखो क्वेश्चन में ही दे रखा है कि तीन बटे चार और एक बटा तीन की वैल्यू चाहिए, तो देखो क्वेश्चन में ही आपको दे रखा है तीन बटा चार ये रहा, और एक बटा तीन तो देखो ये तीन रहा तो इसके ऊपर एक गुणा एक बटा दो यानी कि एक गुणा दो बटा तीन तो है, तो एक बटा तीन तो इधर से क्या बच गया, सिर्फ एक बटा आठ और दो, ये कैंसिल किया तो अपने पास में चार और ये चार इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया आंसर आ गया। तो आपका क्वेश्चन जल्दी बन जाएगा। देखो जो आपको अगर टाइम बचाना है एग्जाम में तो ऐसे स्मार्ट काम करने पड़ेंगे, ऐसा तो हर कोई करेगा, क्वेश्चन तो कोई मुश्किल थोड़ी है, लेकिन यहाँ कोई क्या करेंगे, पहले एक्स का मान निकालेंगे, फिर एक्स का मान निकालने के बाद में ये काम करेंगे, तो इतना नहीं करना। देखो ये जो चीज है ये पहले से दे रखी थी क्वेश्चन के अंदर, तो ये स्मार्ट काम करना है अपने को। तो आंसर कितना आ जाएगा आपके पास में सात सौ सोलह। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक किया करो, अगर अच्छा नहीं लगता है तो अनलाइक किया करो, लेकिन कुछ ना कुछ इसमें किया करो आप। कई क्या है कि वीडियो तो देख लेते हैं, ना लाइक करते हैं ना अनलाइक करते हैं, देख लेते हैं, कमेंट भी किया करो आप इसमें। तो देखो अपन आगे और बढ़ते हैं। देखो पढ़ो आप क्वेश्चन को क्या दे रखा है कि एक जल नलिका को दो टुकड़ों में काटा जाता है, बड़ा टुकड़ा नलिका की लंबाई का सत्तर प्रतिशत है, बड़ा टुकड़ा छोटे टुकड़े से कितना प्रतिशत लंबा है। तो देखो क्या दिया है, आपके पास में एक नलिका है, उसको दो टुकड़ों में काटा और क्या कह रहा है कि बड़ा टुकड़ा नलिका की लंबाई का, देखो किससे तुलना कराई है, नलिका की लंबाई का। तो सत्तर परसेंट कितना होता है, सात बटा दस। परसेंट हटाओगे नीचे सौ आएगा, एक जीरो से एक जीरो, यानी कितना आएगा सात बटा दस। तो आपके पास में जो बड़ा टुकड़ा है नलिका की लंबाई, अगर नलिका की लंबाई दस है तो बड़ा टुकड़ा कितना है सात। तो आपके पास में लंबाई तो आ गई नलिका की दस, बड़ा टुकड़ा कितना आ गया आपके अपना पास में सात, तो छोटा कितना आ जाएगा भाई, टोटल अगर दस है तो दस में से बड़ा सात है तो छोटा कितना आ जाएगा तीन। और आपको क्या पूछा है कि बड़ा टुकड़ा छोटे टुकड़े से कितना लंबा है, तो देखो ये सात है ये तीन है, कितना लंबा है चार। कल मैंने समझाया था आपको कि एक्स वाई से कितना बड़ा है या एक्स वाई से कितना परसेंट अधिक है या वाई एक्स से कितना परसेंट छोटा है या कम है, यही चीज ये देखो यहाँ है। तो आपने क्या किया, इनका अंतर लिया और आपको क्या चाहिए है, किससे तुलना करवानी की कह रहा है छोटे टुकड़े से, तो आप नीचे क्या लोगे छोटा।
तो कितना अधिक है, चार अधिक है, कितने पे, तीन पे, और परसेंट निकालना है तो मल्टीप्लाई कर दो किससे, सौ से, तो अपने पास में कितना आ जाएगा, चार सौ बटा तीन परसेंट, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो आपने क्या किया कि आपकी जो तुलना करवा रखी थी पूरी लंबाई की, यानी कि जो नली थी पूरी लंबाई का, उससे बड़े टुकड़े से, तो आपके पास में सात बटा कितना आ गया, दस, यानी कि टोटल अगर दस मीटर की है तो सात मीटर तो क्या है अपने पास में बड़ा टुकड़ा, तो छोटा कितना रह गया, तीन। तो देखो छोटे से बड़ा कितना ज्यादा है, चार ज्यादा है, कितने पे, तीन पे, और आपको परसेंट निकालना है सौ का, तो आप सौ से तुलना कर दोगे तो अपने पास में आंसर कितना आ जाएगा, चार सौ बटा तीन परसेंट, ये अपना आंसर आ जाएगा। देखो आपके पास में अगला क्वेश्चन क्या है कि x माइनस वाई का पचास परसेंट, x माइनस वाई का पचास परसेंट बराबर है x प्लस वाई का चालीस परसेंट, और आपको जो पूछा है वो क्या पूछा है, y x का कितना प्रतिशत है, क्या पूछा है, y x का कितना प्रतिशत है। तो जो पूछा है वो ऊपर, जिससे तुलना और ये नीचे, और परसेंट में बदलोगे मल्टीप्लाई कर दो किससे, सौ से, तो ये अपने को निकालना है। तो देखो कैसे करोगे, देखो परसेंट से तो परसेंट कैंसिल आउट, एक जीरो से ये जीरो कैंसिल आउट, तो आपके पास में इस पांच को अंदर मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, पांच एक्स माइनस पांच वाई बराबर चार एक्स प्लस चार वाई। अब x को एक तरफ कर लो, y को एक तरफ, तो आपके पास में ये पांच एक्स और ये चार एक्स उधर जाएगा तो कितना बच जाएगा x, ये पांच एक्स माइनस पांच वाई माइनस का इधर आएगा प्लस का, तो कितना आ जाएगा नौ वाई, चार पहले से है पांच और हो जाएगा कितना आ जाएगा नौ वाई। और आपको पूछा गया गया y बाई एक्स, यानी कि y ऊपर चाहिए, तो इस नौ को इधर ले जाओ, इस x को इधर लाओगे कितना आएगा एक बटा नौ बराबर y बाई कितना जाएगा x। और Percentage में बदलना है तो मल्टीप्लाई कर दो किससे, सौ से, तो ये सौ से तो आप इसको भी सौ से करोगे। और आपको पता है कि एक बटा नौ कितना होता है, ग्यारह सही एक बटा नौ परसेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर है। ये बेसिक क्वेश्चन है आपके, छोटे छोटे क्वेश्चन है, ये एग्जाम में अक्सर आ जाते हैं। ये क्वेश्चन है आपके पास में सीडीएस का क्वेश्चन है। तो इन बेसिक चीजों को अगर आपने क्लियर कर लिया तो पूरे चैप्टर में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। मैं आपको कंप्लीट पढ़ाऊंगा इस चैप्टर के बारे में। मैं ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा कि मैंने पूरा पढ़ाने के बाद में आपसे नहीं बनेगा किसी भी बुक का, किसी भी बुक का आप ट्राई कर सकते हो। तो देखो आगे और बढ़ते हैं अपन। अगर कोई क्वेश्चन आपको कम समझ में आता है तो वीडियो को आप पीछे रिवाइंड करके फिर देख सकते हो। वीडियो में यही अच्छी खासियत बात होती है कि आप क्या है पीछे वापस देख लो, वापस देख लो, जितनी बार नहीं समझ में आया उतनी बार देख लो उसको। देखो इसकी बात करते हैं अपने पास में, ये अभी आया था सीपीओ का ही क्वेश्चन है।
अभी दिसंबर में जो सीपीओ का प्री एग्जाम हुआ उसी का ही क्वेश्चन है। देखो आपके पास में क्या कह रहा है कि x माइनस वाई का 60 परसेंट बराबर है 45 परसेंट x प्लस वाई है, और आपको दिया है y बराबर x का k परसेंट, तो k का 21 परसेंट कितना होगा। अच्छा क्वेश्चन है। तो देखो आप क्या करोगे, x माइनस वाई का 60 परसेंट बराबर दिया है 45 परसेंट किसका, x प्लस वाई का। तो पहले तो इसको सोल्व करो। तो देखो Percentage से तो Percentage, ये 15 से कटेगा, ये 15 से तो चार बार, और ये कितना बच जाएगा अपने पास में तीन। मल्टीप्लाई करोगे कितना, four x minus four y बराबर three x plus three y. Same equation है। अब देखो आप x को एक तरफ करोगे तो ये तीन एक्स और ये चार एक्स कितना बचेगा x, ये माइनस का फोर वाई है, इधर आएगा तो कितना आएगा सेवन वाई। तो x बराबर कितना आ गया अपने पास में सेवन वाई। और आपको क्या दिया है कि y का x, y बराबर x का k परसेंट, तो y बराबर x, x की जगह आप क्या रख सकते हो सात वाई का k परसेंट, का k परसेंट। तो आपके पास में ये देखो यहां से ये कैंसिल आउट हो गया, तो इधर कितना बच गया एक, और ये k परसेंट था तो इसको आप परसेंट हटाओगे नीचे कितना जाएगा सौ। तो देखो अपने पास में इधर एक बच गया, इधर कितना बच गया अपने पास में सात के, और ये हंड्रेड ऊपर जाएगा इधर, तो के बराबर अपने पास में कितना आ गया हंड्रेड बाई सेवन। ये के की वैल्यू आपके पास में आ चुकी है। अगर के की वैल्यू आ गई तो आपको पूछा है कि के का 21 परसेंट कितना होगा, तो के कितना है सौ बटा सात का इक्कीस परसेंट, तो इक्कीस बटा कितना सौ, ये इससे कट जाएगा, ये इससे कैंसिल आउट, तो कितना आ जाएगा अपने पास में तीन, ये अपना आंसर आ जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर चार आपका क्या होगा आंसर होगा। तो आपने क्या करना है, x और y की वैल्यू निकाली, तो x बराबर कितना आ गया सेवन वाई आ गया। ये जो वैल्यू थी आपने किस में पुट कर दी, इस डाटा के अंदर। Y बराबर दिया आपको x का k परसेंट, तो y बराबर x, x कितना सात वाई का k परसेंट, तो यहां से आपने क्या निकाल लिया k का मान निकाल लिया। अगर आपके पास में k का मान आ गया उसका कितना निकालना है इक्कीस परसेंट, तो इक्कीस परसेंट निकालोगे तो कितना आ जाएगा अपने पास में तीन। तो देखो अपना अगला क्वेश्चन क्या है कि एक संख्या के 38 परसेंट और उसी संख्या के 22 परसेंट के बीच का अंतर 3200 है, उस संख्या का साढ़े पंद्रह परसेंट कितना होगा। एक संख्या के 38 परसेंट और 22 परसेंट के बीच का अंतर कितना है बत्तीस। तो आपके पास में बीच का अंतर दिया है, तो देखो आपके पास में 38 परसेंट और कितना है 22 परसेंट के बीच का अंतर है, वो कितना है अपने पास में बत्तीस सौ। तो देखो आपके पास में कितने का अंतर है, सोलह परसेंट का अंतर है, और सोलह की वैल्यू कितने बराबर है, बत्तीस सौ। अब आपको ऐसे नहीं करना है कि पहले एक परसेंट निकाला और फिर साढ़े पंद्रह परसेंट निकालो। अब देखो आपके पास में सोलह परसेंट की वैल्यू बत्तीस सौ और आपको सिर्फ और सिर्फ चाहिए कितने की, साढ़े पंद्रह परसेंट की। अगर आप आधे परसेंट की वैल्यू घटा दोगे तो अपना आंसर, भाई इसमें से मैं अगर आधा परसेंट घटा दूं तो इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो देखो कैसे करोगे, आपके पास में एक परसेंट कितना है, आपके पास में एक परसेंट है दो सौ की, एक परसेंट कितना आएगा दो सौ के, तो आधा परसेंट कितना हो जाएगा सौ के। अगर आधा परसेंट सौ हो गया तो आपको अभी पता है कि सोलह परसेंट की वैल्यू बत्तीस सौ थी और आधा परसेंट कम हो गया, इसका मतलब कितना कम हो गया, सौ कम हो गया, क्योंकि आपको कितना चाहिए साढ़े पंद्रह परसेंट। तो साढ़े पंद्रह परसेंट कितना आ जाएगा, बत्तीस सौ में से सौ घटा दो तो कितना आ जाएगा अपने पास में इकतीस सौ, ये अपना आंसर आ जाएगा। तो कौन सा आ जाएगा अपने पास में दूसरा। तो आपको ज्यादा कैलकुलेशन की, आप दिमाग में भी कैलकुलेशन कर सकते हो कि आप देखोगे इनका अंतर कितना है सोलह परसेंट, और सोलह परसेंट की वैल्यू कितने के बराबर है बत्तीस सौ के, तो एक परसेंट कितना दो सौ, तो आधा परसेंट कितना सौ, आधा परसेंट सौ है। और आपको देखो यहां से सोलह परसेंट की आपके पास में वैल्यू थी, सिर्फ साढ़े पंद्रह चाहिए, आधा कम कर दो, तो आधा कम कर दोगे तो आपके पास में कितना आ जाएगा इकतीस सौ, ये अपना आंसर आ जाएगा। या फिर थोड़ा आप ऑप्शन की तरफ नजर मारते तो देखो आपके पास में ये तो वैसे ही नहीं है, बत्तीस सौ तो उनका अंतर सोलह परसेंट की वैल्यू है, जबकि आपको चाहिए साढ़े पंद्रह की, तो देखो इतना भी कम नहीं होगा कि आधा दो सौ का, ये भी बहुत ज्यादा कम है आधा परसेंट में, तो आपके पास में क्या है थोड़ा सा ऑप्शन से भी आप गेस कर सकते हो इस चीज को, तो ये अपना आंसर आ जाएगा। देखो अपना अगला क्वेश्चन क्या है कि x रुपए का p प्रतिशत, x का p परसेंट y रुपए के q परसेंट के t गुने के बराबर है। लैंग्वेज ढंग से पढ़ लेना आप क्वेश्चन की। क्या दिया है कि y के q परसेंट का t गुणा है, कितना गुणा है t गुणा है, तो x और y का ANUPAT कितना होगा, तो ये आपस में क्या है बराबर है। तो देखो परसेंट से दो परसेंट कैंसिल, x और y का तो y इधर ले गए तो आपके पास में x अपॉन y, ये p इधर आएगा कितना बजेगा q t अपॉन p, ये अपना आंसर आ जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा आ जाएगा तीसरा अपना आंसर। तो बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन ये था। और देखो क्या बन सकते हैं, आपको क्या दिया है कि वह संख्या क्या है जिसका 20 परसेंट चालीस का 30 परसेंट है। आपने मान ली वो संख्या कितनी थी x का 20 परसेंट 40 का 30 परसेंट है, बराबर है किसके, 40 का 30 परसेंट। वह संख्या क्या है जिसका 20 परसेंट वही है जो 40 का कितना है, 30 परसेंट। तो देखो परसेंट से तो परसेंट कैंसिल आउट हो गया, 20 ये दो बार, तो x बराबर कितना आ गया, 60। ये आपका क्या जाएगा, आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन आपका आंसर है। इसको आप एक बार और प्रैक्टिस करोगे तो अच्छी तरह से और क्लियर हो जाएगा। आप वीडियो को पीछे करके देख सकते हो, जो भी क्वेश्चन में आपको डाउट आता है तो वहीं आप वीडियो को रोक के उस चीज़ को अच्छी तरह से समझो और बार बार देखोगे तो आपके पास में और क्लियर हो जाएगी ये बात। आप खुद अपने हाथ से करना। देखो सिंपल से क्वेश्चन है, अमूमन क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, कोई सीपीओ का, कोई सीडीएस का है, कोई आपके पास में RAILWAY का है, तो ये सारे क्वेश्चन ही आए हुए एग्जाम में हैं। तो देखो आगे बढ़ते हैं। आपको कह रहा है कि पानी में चौदह से ही दो बटा सात परसेंट हाइड्रोजन और शेष ऑक्सीजन होती है। 350 ग्राम पानी में कितनी ऑक्सीजन होगी? आप करने की ट्राई करो, देखिए क्या आंसर आता है आपका। जो मैंने कल आपको Percentage बताए थे कि ये याद करने, उनको याद कर लो आप, उससे क्वेश्चन आपका क्या है कि जल्दी हो जाएगा। अब जैसे इसी की बात करते हैं, आपके पास में कितना है, चौदह सही दो बटा सात परसेंट। अब एक स्टूडेंट तो क्या करेगा, इसको मल्टीप्लाई करेगा, उसमें दो ऐड करेगा, फिर Percentage में बदेगा। और अगर आपको याद है तो कल मैंने किसकी वैल्यू बताई थी, ये बताओ, देखिए किसकी वैल्यू बताई थी मैंने, चौदह सही दो बटा सात परसेंट किसकी वैल्यू बताई थी, क्या इसकी बताई थी, क्या इसी की बताई थी? तो देखो आपके पास में चौदह सही दो बटा सात परसेंट कितना होता है, एक बटा सात। अब देखो पानी में, पानी के अंदर आपके पास में आपने केमिस्ट्री पढ़ी होगी तो देखो पानी का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ। क्या होता है, एच टू ओ। तो क्या होता है उसमें हाइड्रोजन भी होता है और क्या होता है, ऑक्सीजन भी होता है। तो ये कह रहा है कि पानी में इतने परसेंट तो हाइड्रोजन है और बाकी की क्या है आपके पास में, ऑक्सीजन है। तो अगर टोटल पानी सात ग्राम है तो आपके पास में हाइड्रोजन कितने ग्राम है, एक ग्राम। भिन्न को पढ़ना आना चाहिए आपको, अगर भिन्न पढ़ना नहीं सीखा तो बहुत दिक्कत होगी क्वेश्चन में, नहीं तो फिर वही मानते फिरोगे कि एक्स एक्स। तो आपको भिन्न पढ़ना आना चाहिए, कितने पे है, सात में। तो टोटल क्या था, पानी, पानी में से कितना है आपके पास में, हाइड्रोजन एक है। तो आपके पास में हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, और इन दोनों से मिलके क्या बन गया अपने पास में, वाटर बन गया। हाइड्रोजन कितना है, एक है, तो पानी कितना है आपके पास में, ऑक्सीजन सात में से एक है आपके पास में क्या, हाइड्रोजन। तो आपके पास में ऑक्सीजन कितना बच गया, छह, और कुल मिला के कितना हो गया, सात। और ये देखो क्या कह रहा है कि 350 ग्राम पानी है, यानी कि सात की वैल्यू है वो कितने बराबर है, 350 के। तो इससे डिवाइड करो कितना आएगा, 50। तो ऑक्सीजन पूछा है तो ये भी मल्टीप्लाई कर दो किससे, 50 से, तो कितने आ जाएगी अपने पास में, 300 ग्राम। ये अपना आंसर आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर एक अपना क्या आएगा, आंसर आएगा। तो आपने क्या किया, सिर्फ Percentage चेंज किया। चौदह से ही दो बटा सात का मतलब होता है एक बटा सात, यानी कि सात में से कितना है एक, तो सात में से एक तो अपने पास में क्या है, हाइड्रोजन। तो ऑक्सीजन कितना हो गया, छह, कुल मिला के कितना आ गया, सात, और सात की वैल्यू जो दी है वो कितनी है, 350 ग्राम। ये सारी चीजें मैं आपको अनुपात समानुपात था उसमें पढ़ा चुका हूं, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो उसको पढ़ो आप अच्छी तरह से। और ये अगर ये वीडियो देख रहे हो तो इससे पहले अगर आपने पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो पहले उसको देखो ताकि अच्छे से समझ में आए चीजें। देखो और बताते हैं आपको क्वेश्चन। ये देखो क्या कर रहा है कि 38 लीटर दूध एक टब में उड़ेला गया और टब 5% खाली रह गया। कितना रह गया, 5%। टोटल कितना होता है, 100%। 100% में से 5% खाली रह गया, इसका मतलब कितना भरा गया, 95%। टब को पूरा भरने के लिए कितना और दूध उड़ेलना चाहिए, तो उड़ेलना चाहिए कितना दे दूध और उड़ेलना चाहिए, 5% उड़ेलना चाहिए। और आपका जो 38% है वो कितने के बराबर हुआ, इसका मतलब 95% के। भाई अगर टोटल ये टब है आपका, ये टोटल अगर 100% है, इसमें से कितना खाली है, 5% खाली है, तो कितना भरा हो गया, 95%। और ये कितने के बराबर है आपके पास में, 38 के। तो 95% की वैल्यू है 38 लीटर के। कितने के है, 38 लीटर के। और आपको जो भरना है वो सिर्फ और सिर्फ 5% भरना है। तो देखो 95% की वैल्यू है 38 के, 5% बनाना है, तो 5% बनाना है तो देखो इसको मैं अगर 19 से डिवाइड कर दूं, 19 से डिवाइड कर दूं आपके पास में, तो देखो 19 से डिवाइड करते ही कितना जाएगा, 5%। और ये देखो 19 से डिवाइड होते ही कितना जाएगा अपने पास में, 2 लीटर। ये अपना आंसर आ जाएगा। तो इसका मतलब टब को भरने के लिए कितने लीटर की और जरूरत है, 2 लीटर की। 95% की वैल्यू 38 के बराबर, तो आपको 5% की वैल्यू चाहिए, तो इसको 19 से भाग दे दोगे तो अपने पास में कितना जाएगा, 2 लीटर। ये अपना आप वैसे भी कर सकते हो कि 95% 38 के बराबर 1 लीटर इतने के बराबर, तो 5 लीटर कितने के बराबर, तो आपके पास में आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो आप क्या दे रखा है कि ए बी से 75% कम है, सी ए व बी के बीच के अंतर का 75% है, सी ए से कितने प्रतिशत अधिक है। तो देखो आपको दिया क्या है, कि ए है वो बी से पिचहत्तर प्रतिशत कम है, तो सबसे पहले तो आप लिखो कि पिचहत्तर परसेंट कितना होता है, कितना होता है बताओ, देखिए कितना होता है। सच सच बताना, आपको कितनों को ये नहीं आता कि पिचहत्तर परसेंट कितना होता है, आपने कल का वीडियो नहीं देखा। अगर आपने कल का वीडियो देखा होगा तो आप आसानी से बता दोगे कि पिचहत्तर परसेंट कितना होता है। आज भी मैं दो बार बता चुका हूं इस चीज को। एक तो है ना, ये रजाई में घुस के मत देखा करो वीडियो को, आराम से तसल्ले से टेबल चेयर लगा के बैठा करो, तब तब पढ़ाई होती है। रजाई में घुस के पढ़ाई नहीं होती, रजाई तो सोने के लिए होती है, पढ़ने के लिए थोड़ी होती है। तो देखो अपने पास में कितना है पिचहत्तर परसेंट, पिचहत्तर परसेंट कितना पच्चीस परसेंट होता है, एक बटा चार, तो पिचहत्तर परसेंट कितना तीन बटा चार, कितना तीन बटा चार। अब ए है वो बी से पिचहत्तर प्रतिशत कम है, यानी कि चार पे कितना कम है, तीन कम है, तो चार पे तीन कम है तो ए कितना हुआ एक, तो बी कितना आएगा अपने पास में चार। तो देखो पिचहत्तर प्रतिशत कम हो गया कि नहीं हो गया, यानी कि ए है वो बी से तीन बटा चार कम है, तो तीन चार पे कितना कम है तीन, तो चार पे तीन कम है तो कितना हुआ एक, और ये कितना जाएगा चार। अब देखो आगे क्या दिया है कि सी ए व बी के बीच के अंतर का, इनके बीच के अंतर का पिचहत्तर परसेंट है, तो पिचहत्तर परसेंट तो आपको पता ही है तीन बटा चार, और देखो इनका अंतर, इनका अंतर कितना है तीन, तो सी कितना हो गया तीन है पिचहत्तर, तो तीन का पिचहत्तर परसेंट, तो तीन गुणा तीन बटा कितना आएगा चार, तीन का पिचहत्तर परसेंट ये आएगा, तो आपके पास में क्या आ गया ए चार और ये कितना आ गया नौ बटा चार। और आपको पूछा है कि सी ए से कितने प्रतिशत अधिक है, तो सी ए से, तो देखो ए एक है, सी कितना है नौ बटा चार, तो इनका अंतर करोगे तो आपके पास में कितना आएगा नौ बटा चार में से एक घटाओगे तो कितना आएगा अपने पास में नौ बटा चार माइनस एक, पाँच बटा चार। तो पाँच बटा चार है अधिक है, किससे तुलना कराई है सी से, ए से कराई तो ए कितना है एक, और परसेंट में बदलोगे तो गुणा कितना कर दोगे सौ से, तो पाँच बटे चार गुणा सौ, ये इससे कैंसिल आउट पच्चीस, तो अपने पास में कितना आ जाएगा एक सौ पच्चीस परसेंट, ये अपना आंसर आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर दो।
तो आपको जो दिया था वो क्या दिया था कि ए बी से पिचहत्तर प्रतिशत कम है, तो पिचहत्तर प्रतिशत कम है, पिचहत्तर परसेंट कितना, तीन बटा चार, चार पे कितना कम है, तीन, तो चार पे तीन कम है तो कितना बच गया, एक, और ये कितना आ गया, चार। और देखो सी का कह रखा है कि आपके पास में ए और बी के बीच के अंतर का पिचहत्तर परसेंट, इनका अंतर कितना है, तीन, तो तीन का पिचहत्तर परसेंट करोगे तो तीन गुणा तीन बटा चार, तो ये एक है, ये चार है, ये नौ बटा चार है। और आपको पूछा है कि सी ए से कितना अधिक है, तो ये सारी चीजें मैंने आपको कल बताई थी। तो देखो इनका अंतर करोगे तो इनका अंतर कितना आएगा, पांच बटा चार, पांच बटा चार ज्यादा कितने पे, एक पे, तो सौ पे कितना, तो आंसर आ जाएगा कितना, एक सौ पच्चीस परसेंट। ये क्वेश्चन आप खुद ट्राई करना कि क्या आंसर आता है इसका, और कमेंट में आप क्या करना इसका आंसर देना कि आपका क्या आंसर आता है, कि जो पढ़ाया है वो आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा। तो इसके लिए आप क्या करना, इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना, और नहीं आएगा तो कल अपन बता देंगे, और आगे लेवल बढ़ाएंगे अपन, कल और क्वेश्चन करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।